पेगासस को लेकर संसद में विपक्ष द्वारा जो हंगामे किए जा रहे हैं, उन्हें देख के ये कहा जा सकता है कि विपक्ष सांसद का सत्र नहीं होने देना चाहती, ऐसा विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा। इस वक्त उन्होंने आगे कहा कि भारतीय लोकतंत्र को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। बीते कुछ दिनों से पेगासस मामले को लेकर रोज नए खुलासे हो रहे हैं। इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि संसद में विपक्ष द्वारा जो हंगामे किए जा रहे हैं, उन्हें देख ये साफ हो रहा है कि विपक्ष संसद का सत्र नहीं होने देना चाहती। आगे उन्होंने कहा कि इसको लेकर बड़ा डिजाइन भी देखा जा रहा है कि 45 देशों में पेगासस के बारे में 45 देशों का नाम आता है, लेकिन चर्चा सिर्फ भारत की चलती है और संसद के अधिवेशन के एक दिन पहले इसको प्रिंट किया जाता है, पब्लिश किया जाता है, ताकि संसद के अधिवेशन में इसके ऊपर हंगामा किया जा सके।
पेगासस को लेकर जिस प्रकार का हंगामा संसद में विपक्ष के द्वारा किया जा रहा है, संसद का सत्र न चले, इस प्रकार की विपक्षी मंशा दिखती है। लेकिन इसके पीछे एक बड़ा डिजाइन भी ध्यान में आता है कि 45 देशों में पेगासस के बारे में 45 देशों का नाम आता है, किंतु चर्चा केवल भारत की चलती है। और संसद के अधिवेशन के एक दिन पहले इसको प्रिंट किया जाता है, पब्लिश किया जाता है, ताकि संसद के अधिवेशन में इसके ऊपर हंगामा किया जा सके।
उन्होंने आगे कहा कि भारतीय लोकतंत्र को बदनाम करने की ये साजिश है। भारत में टेलीग्राफ एक्ट बहुत स्ट्रांग है और मोदी जी की सरकार ने इसे और स्ट्रांग किया है।
और विशेष रूप से हमको ये लगता है कि एक प्रकार से भारतीय लोकतंत्र को बदनाम करने की ये एक साजिश है। भारत में टेलीग्राफ एक्ट ये बहुत स्ट्रांग है और मोदी जी की सरकार ने उसको और स्ट्रांग किया है। उसमें चेक एंड बैलेंसेस है। फोन को लीगली टैप करने के बारे में या फोन को लीगली इंटरसेप्ट करने के बारे में इसमें महत्वपूर्ण जानकारियां, इसमें महत्वपूर्ण चीजें दी गई है, जिसका उल्लंघन करने पर आवश्यक उस प्रकार के आदेश निर्देश भी दिए जा सकते हैं। ये सारी चीजें होने के बावजूद जानबूझकर इस प्रकार की बातें बताई जा रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बिल्कुल संसद के सत्र के पहले इस प्रकार की बात को कहना, जिसको पेगासस बनाने वाली एनएसओ ने भी नकारा है और एनएसओ ने मीडिया हाउस को नोटिस भी जारी किया है कि आप गलत जानकारी दे रहे हो। भारत सरकार ने स्पष्ट किया है कि भारत सरकार की ओर से केवल लीगल इंटरसेप्शन होता है, इलीगल हैकिंग नहीं की जाती। और हमने देखा इससे पहले भी 19 जनवरी 2006 में सपा के तत्कालीन नेता अमर सिंह जी ने फोन टैपिंग का आरोप किया था। उसके बाद सीताराम येचुरी जी, जयललिता जी, चंद्रबाबू नायडू जी, इन्होंने आरोप किया था और उस पर डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने जवाब दिया था कि ये सरकार की ओर से हैकिंग नहीं किया गया है, ये टैपिंग किसी प्राइवेट कंपनी ने किया है और हमने उनके एक व्यक्ति को अरेस्ट भी किया है।
बता दें कि बीते कुछ दिनों से पेगासस मामले को लेकर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। इस मामले को लेकर रोज नई बातें सामने आ रही है, लेकिन अब इन बातों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोर के साथ दिशा हटवार, INBCN NEWS nagpur.